तो यहां इस question में हमें quality question दे रखी है 4x square plus 3x plus 7 equal to 0 और इसके alpha beta roots दे रखे हैं ठीक है और पूछता है value of 1 upon alpha plus 1 upon beta क्या होगी चार options दे रखे हैं आपको इसमें आपको सही answer चूज़ करना है तो देखिए quality equation के अधर रखी है 4x square plus 3x plus 7 equal to 0 और बोल रखा है कि alpha beta जो है इस equation के roots है और जिरो है तो मैंने यह theory में पढ़ रखा है quality question की property होती है कि जो roots का sum होता है तो आपकी equation number 1 बन गई है ऐसे एक और property होती है कि जो product होता है roots का alpha beta वो होता है constant term तो इस case में 7 हो जाएगा divided by coefficient of x square इस case में 4 हो जाएगा तो यह equation number 2 हो गई ठीक आप देखते है हमसे value किस चीज़ की पूछ रहा है हमसे पूछता है 1 upon alpha plus 1 upon beta की value बताए मुझे ठीक हम मैं आप LC में लेकर क्य equation 1 से value रख सकता हूँ मैं minus 3 by 4 और alpha beta की value equation 2 से रख सकता हूँ 7 by 4 अब मैं इसको क्या लिख सकता हूँ है minus 3 by 7 यह हमारा answer हो गया ठीक है तो मैंने कुछ नहीं किया simple जो प्रोपर्ट को प्रोपर्टी होती है quality equation कि उसका यूज किया है यह sum of roots और product of roots क्या होता है यह पता होना चाहिए हम सब हमें उसका यूज करके मैंने इसकी value निकाल दी तो आप देखिए यह multiple choice question था तो इसका कौन सा answer सही हो जाएगा answer हमारा है minus 3 by 780 answer is B तो इस question के जो answer है हमारा वो B option सही है